नमो नारायण। संक्षिप्त भागवत, भाग चौहत्तर। श्री कृष्ण ने स्वयं अपने वंश के संहार का विचार क्यों किया? श्री कृष्ण के कारण ही यदुवंश अपनी शक्ति और वैभव के चरम पर पहुँचा था। लेकिन कृष्ण ने ही अपने धाम जाने से पहले यदुवंश का संहार कराया। ये प्रसंग भगवत में इस प्रकार है। कृष्ण द्वारा यदुवंश के संहार का विचार। श्री कृष्ण ने बलराम जी और अन्य यदुवंशियों के साथ मिलकर बहुत से पापी दैत्यों का संहार कर दिया। कौरव पांडवों के युद्ध में भी बहुत से लोग मारे गए। इस तरह श्री कृष्ण के अवतार लेने का उद्देश्य पूरा हो चुका था। श्री कृष्ण ने विचार किया कि यद्यपि पृथ्वी के भार हरण का उनका उद्देश्य पूरा हो चुका था, लेकिन उनके बल से आश्रित यदुवंशी भी अजेय और उच्छृंखल हो गए थे। अतः अपने धाम को जाने से पहले यदुवंश का संहार भी आवश्यक था, क्योंकि उनके जाने के बाद ये अन्य लोगों पर अत्याचार करते। लेकिन यदुवंश का संहार या यदुवंशियों को हराना किसी और के वश की बात नहीं थी। धन बल, जन बल और सैन्य बल इन तीनों में ही वे अजेय थे। इसलिए उन्हें केवल आपसी कलह से ही समाप्त किया जा सकता था। इसलिए कृष्ण ने ब्राह्मण के शाप को इस संहार का निमित्त बनाने का निश्चय किया। महाभारत के अनुसार उन्हें गांधारी के शाप भी था कि छत्तीसवें वर्ष में उनका वंश भी आपसी कलह से उसी प्रकार समाप्त हो जाएगा जैसा कि कुरुवंश महाभारत के युद्ध से समाप्त हो गया था। कृष्ण ने इस शाप को निरपेक्ष भाव से स्वीकार किया था। यदु वंश को ब्राह्मण ऋषियों का शाप। भगवान श्री कृष्ण ने ऐसा निश्चय कर अपने भक्त ऋषियों को, जो द्वारका में उनके दर्शन के लिए थे, वहाँ से विदा कर दिया। वे सभी द्वारका के पास ही पिंडारक क्षेत्र में जाकर निवास करने लगे। इन ऋषियों में प्रमुख थे विश्वामित्र, आसीत, कण्व, दुर्वासा, भृगु, अंगिरा, कश्यप, वामदेव, अत्रि, वशिष्ठ, नारद इत्यादि। एक दिन यदुवंश के कुछ राजकुमार खेलते खेलते पिंडारक क्षेत्र के उसी स्थान पर पहुँच गए, जहाँ वे ऋषि रह रहे थे। उन्होंने उन ऋषियों को बनावटी नम्रता से प्रमाण किया। फिर इन राजकुमारों ने मज़ाक में कृष्ण जाम्बवती के पुत्र सांब को गर्भवती स्त्री बनाकर उनके सामने ले गए और उनसे जिज्ञासा प्रकट किया कि उस स्त्री को पुत्र होगा या पुत्री। ऋषियों ने सत्य को समझ लिया कि राजकुमार उन्हें धोखा देने के लिए पुरुष को स्त्री बनाकर ले आए हैं। उन्हें क्रोध आ गया। उन्होंने कहा, यह एक ऐसा मूसल पैदा करेगी जो तुम्हारे कुल का नाश करने वाला होगा। ऐसा शाप उन्होंने भगवान की प्रेरणा से ही दिया था। शापित मूसल को नष्ट करने का प्रयास। ऋषियों का शाप सुनकर वे राजकुमार बहुत भयभीत हो गए। उन्होंने तुरंत ही सांब का पेट खोला को उसमें सच में लोहे का एक मूसल था। वे अपनी मूर्खता पर पछताने लगे। वे उस मूसल के साथ द्वारका लौट आए। यादवों की सभा में उन्होंने राजा उग्रसेन को सारी घटना कह सुनाया। इस शाप के विषय में सुनकर कर और उस मूसल को देखकर सभी द्वारकावासी विस्मित और भयभीत हो गए। उग्रसेन ने उस मूसल को चूर चूर करा डाला और उस चूरे को और बचे हुए लोहे के छोटे छोटे टुकड़े को समुद्र में फिंकवा दिया। ऐसा करने के लिए यादवों की बुद्धि को श्रीकृष्ण ने ही प्रेरित किया था। प्रत्येक विषय में कृष्ण की सलाह लेने वाले यादवों ने उनकी इच्छावश इतने महत्वपूर्ण विषय पर उनकी सलाह नहीं ली।
सर्वज्ञ भगवान कृष्ण अगर चाहते तो इस शाप को निष्फल कर सकते थे, लेकिन अन्य पापियों का नाश करने के बाद अब से पृथ्वी पर यदुवंश का नाश करने के लिए काल के रूप में ही रह रहे थे। ऋषियों का शाप उनके निश्चय को कार्यरूप देने के लिए ही था, इसलिए इस शाप को उनका अनुमोदन भी प्राप्त था। शापग्रस्त लोहे का मूसल। लोहे के मूसल के समुद्र में फेंके गए टुकड़े को एक मछली निगल गई। चूड़ा तरंगों के साथ बहकर किनारे पर आ गया। कुछ दिनों बाद ये चूड़ा बिना गांठ की घास के एक प्रजाति एरक के रूप में उगाया। दूसरी तरफ वह मछली अन्य मछलियों के साथ एक मछुआरे द्वारा पकड़ ली गई। उस मछली के पेट में जो लोहे का टुकड़ा मिला उसे जरा नामक एक व्याध ने अपने तीर की नोक पर लगा लिया। इस तरह यदु वंश के संहार की पृष्ठभूमि तैयार हो गई। नारद जी और देवताओं का द्वारका आना। इधर नारद जी द्वारका में वसुदेव जी के पास आए। दोनों ने ज्ञान, भक्ति, भगवान से स्वरूप और पूजन विधि इत्यादि के संबंध में बहुत सी बातें हुई। ब्रह्मा जी, शिव जी और इंद्र आदि देवता अपने अपने गणों और सहयोगियों के साथ द्वारकापुरी में कृष्ण के दर्शन के लिए आए। ब्रह्मा जी ने उन सब की तरफ से कृष्ण से अपने लोक लौट जाने की प्रार्थना की। श्री कृष्ण ने उन्हें अपने निश्चय के विषय में बताया। उन्होंने ये भी बताया कि अधिक धन, जन और बल के कारण यदुवंशी उन्मत्त हो गए थे, जो अभी श्री कृष्ण की उपस्थिति के कारण ही नियंत्रित हैं। उनके चले जाने के बाद ये धरती पर संहार मचा देंगे, इसलिए वे यदुवंशियों का ये विशाल वंश समाप्त कर अपने धाम जाएंगे। ब्राह्मणों के शाप से इस विनाश का आरंभ हो चुका है। ये सुनकर सभी देवता उन्हें प्रणाम कर चले गए। श्री कृष्ण द्वारा प्रभास क्षेत्र जाने की सलाह। देवताओं के चले जाने के बाद द्वारका में बड़े बड़े अपशकुन होने लगे। ब्राह्मण शाप से चिंतित यदुवंशी इन अपशकुनों से और घबरा गए। इससे चिंतित यदुवंश के बड़े बूढ़े श्री कृष्ण के पास आए। कृष्ण ने विचार प्रकट किया कि ब्राह्मणों का शाप टलना बहुत कठिन था, इसलिए प्राणों की रक्षा के लिए सबको प्रभास क्षेत्र जाना चाहिए और वहां स्नान, पितर तर्पण, ब्राह्मण भोजन इत्यादि करना चाहिए। प्रभास क्षेत्र वही क्षेत्र था जहां दक्ष के शाप से चंद्रमा को मुक्ति मिली थी। स्त्रियों आदि का शंखोद्धार क्षेत्र जाना। कृष्ण ने युवा पुरुषों को प्रभास क्षेत्र जाने की सलाह दिया, लेकिन स्त्रियों, बच्चों और वृद्धों को शंखोद्धार क्षेत्र में जाने के लिए कहा। यह विचार सबको पसंद आया। दोनों यात्राओं की तैयारी होने लगी। कृष्ण उद्धव संवाद। कृष्ण के अंतिम उपदेश। उद्धव जी यह सब देखकर एकांत में श्री कृष्ण से मिले। वे समझ गए थे कि कृष्ण यादव वंश का संहार कर अपने लीलाओं को विराम देकर अपने लोक लौटने का मन बना चुके हैं, क्योंकि अगर वो चाहते तो ब्राह्मणों का शाप निष्फल कर सकते थे, लेकिन उन्होंने इसके लिए कोई प्रयास नहीं किया। उन्होंने कृष्ण से अपने धाम ले चलने का अनुनय किया, क्योंकि उन्हें भगवान की माया का भय नहीं था, बल्कि उनसे वियोग का भय था। कृष्ण ने उनसे बताया कि अब ये यदुवंश, जो ब्राह्मणों के शाप के कारण भस्म हो चुका है, पारस्परिक फूट और युद्ध से नष्ट हो जाएगा। आज से सातवें दिन समुद्र द्वारका पुरी को डुबो देगा। उन्होंने ये भी बताया कि उनके पृथ्वी से जाने के कुछ ही दिनों बाद यहाँ कलयुग का आरंभ हो जाएगा और यहाँ से समस्त मंगल नष्ट हो जाएंगे।
इसलिए उन्होंने उद्धव जी को ये सलाह दिया कि उनके जाने के बाद वह भी इस पृथ्वी पर नहीं रहे और अपने समस्त इंद्रिया और आत्मा को प्रभु को सौंपकर परम आनंद में रहे। श्री कृष्ण ने उद्धव जी को तत्व ज्ञान देने के लिए अनेक उपदेश दिया। उन्होंने उनके श्री कृष्ण के पूर्वज यदु जी को ब्रह्मवेता दत्तात्रेय जी द्वारा दी गई शिक्षा भी बताया, जिसमें दत्तात्रेय जी ने अपने 24 गुरुओं का वर्णन किया था और जिसे सुनकर महाराज यदु को वैराग्य हो गया था। श्री कृष्ण ने उद्धव जी को लौकिक और पारलौकिक भोगों की निरर्थकता भी बताया। उन्हें बधक, मुक्त और भक्तजनों के लक्षण भी बताया। सत्संग की महिमा और कर्म एवं कर्मत्याग की विधि बताया। भक्ति योग की महिमा और ध्यान विधि का वर्णन किया। भिन्न भिन्न सिद्धियों के नाम और लक्षण बताया। भगवान की विभूतियों, वर्णाश्रम, वानप्रस्थ और संन्यास धर्म, भक्ति, ज्ञान और यम नियम, ज्ञान योग, कर्म योग और भक्ति योग इत्यादि अनेक विषयों का वर्णन किया। श्री कृष्ण ने उद्धव जी से भगवत धर्म के विषय में भी बताया। इस तरह उद्धव जी को दिया गया यह उपदेश श्री कृष्ण का अंतिम उपदेश था। उद्धव जी का बद्री वन जाना। पृथ्वी से जाने से पहले कृष्ण यहाँ के लोगों को धर्म और आचार का ये संदेश देना चाहते थे, क्योंकि जैसा कि उन्होंने उद्धव जी से कहा था, उनके जाने के बाद यहाँ धर्म और सत्य का पतन शुरू हो जाएगा और कलियुग का आगमन हो जाएगा। इस प्रकार विभिन्न उपदेश देने के बाद श्री कृष्ण ने उद्धव जी को बद्री वन जाकर उदासीन संन्यासी की तरह रहने का आदेश दिया, जहां उनका श्री कृष्ण का आश्रम था। उन्हें प्रणाम कर उनके आदेश अनुसार उद्धव जी बद्री वन चले गए।